सावनेर तालुका के सालाई और नांदा गोमुख इलाकों में बेमौसम बारिश से किसानों को काफी बड़ा नुकसान हुआ है। इसी के चलते सावनेर कलमेश्वर निर्वाचन क्षेत्र के विधायक और पशुपालन, डेयरी विकास, खेल और युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने व्यक्तिगत रूप से सालाई और नांदा गोमुख में मूसलाधार बारिश से हुए नुकसान का निरीक्षण किया और किसानों से मिलकर नुकसान का जायजा लिया।
पहले ही corona जैसी महामारी ने पूरे देश को तहस नहस कर दिया है। देश में कहीं न कहीं कृषि उद्योग ने देश की अर्थव्यवस्था को संभाला है, लेकिन बेमौसम बारिश ने किसानों को परेशान कर दिया है। सावनेर तालुका के सलाई और नांदा गोमुख इलाकों में बेमौसम बारिश से किसानों को काफी नुकसान हुआ है, जिसका जायजा पशुपालन, डेयरी विकास, खेल और युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने लिया। इस अवसर पर nagpur जिला परिषद की अध्यक्ष रश्मि बर्वे, उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे, साथ ही राजस्व विभाग एवं कृषि विभाग के अधिकारी उपस्थित थे। इस मौके पर मंत्री सुनील केदार ने प्रशासन को तुरंत पंचनामा कराकर मुआवजा देने की रिपोर्ट देने का निर्देश दिया। मंत्री सुनील केदार ने कृषि के साथ साथ तूफान से क्षतिग्रस्त हुए घरों का भी दौरा किया, साथ ही प्रशासन को तत्काल मुआवजा देने का निर्देश दिया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ दिशा हटवार की रिपोर्ट।